वहाँ पर क्या हुआ?
ये एक और स्टोरी वही है वही।
नहीं, उससे अलग है ये। मैं अपना एक्सपीरियंस बता रहा हूँ कि वो जहाँ से बिलोंग करती हैं, वो हरियाणा में काफ़ी अंदर जाके एक गाँव है। तो वहाँ पे क्या हुआ था, हम जब छोटे थे ना तो मामा के घर जाते थे छुट्टियों में। हमारे मामा के घर के सामने एक हवेली थी, जिसका पीछे वाला एरिया किसी ने आज तक एक्सप्लोर नहीं करा ढंग से, क्योंकि उस हवेली में शायद किसी ने अपनी जान दे दी थी। और हुआ क्या था, जब हम गए थे ना, जब जाते थे तो हम ऐसे सोते थे जैसे सारा परिवार नीचे सो रहा है। तो नानी थी, मामा जी थे, वो मूंगफली लेके आते थे और वो होती थी, गज्जक होती थी। तो नानी जी से पूछते थे कि नानी जी कुछ बताओ, ऐसा वैसा इस गाँव में कुछ है तो वो मल्टीपल स्टोरीज सुनाते हैं। तो क्या हुआ, उस रात बहुत तगड़ी बारिश आई, कड़कड़ाने वाली बारिश आई। और बारिश के साथ क्या हुआ, जो पानी था ना वो धीरे धीरे कमरे में आने लगा। तो हमें बोल दिया गया कि तुम ऊपर वाले मामा जी के पास सो जाओ। भाई हम ना वहाँ पे जाने से बहुत डरते थे। और उसका रीज़न पता है क्या था?
क्या था?
मामा जी के कमरे के सामने हवेली का जो कमरा था ना, वहाँ पर उस बंदे ने अपनी लटक के जान दी थी। और भाई उस आदमी को तो उतार लिया था, लेकिन उस फंदे को किसी ने नहीं उतारा। तो वो आज भी ना फंदा सामने सामने लटका हुआ दिखता है और उस उस हवेली को उस तरफ़ से बंद कर दिया। अब हम चले गए ऊपर। ऊपर क्या हुआ, मैं और मेरा बड़ा भाई। भाई बिजली कड़के हमारी नज़र पड़े सामने और फंदा दिखे हिलता हुआ। फंदा दिखे हिलता हुआ। और मैं उसको देखूँ, वो मेरे को देखे और हम दोनों मम्मी को उठाए, मम्मी दे चाटे और साइड में लेटा दे। कि सिचुएशन ऐसी बनी हुई है, नीचे पानी भरा हुआ है, तुम ऊपर सोओगे नहीं तो। और भाई उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता गाँव वाले जो हैं। और हम दोनों जो शहर के हैं, वो उधर देखे जैसे बिजली कड़के, और भाई बिजली कड़कती भी बहुत तगड़ी, क्योंकि उस टाइम पर डेवलपमेंट इतनी थी नहीं, साफ़ सुनाई देती थी और डायरेक्टली उधर नज़र पड़ती सीधा फंदा। वो रात हमारी ऐसी गुजरी है ना, और वहाँ पर भाई पता है कैसे कैसे इंसिडेंट हुए हैं। जैसे जब छोटे थे, मामा के लड़के दिवाली सेलिब्रेट कर रहे हैं, हांडी उड़ के आई है सामने सामने और किसी हवेली पर टकराई है, वहाँ पे एकदम से खुला है, वहाँ पे नाम गूंजने की आवाज़ आई है, जैसे किसी ने कोई काला टोटका छोड़ रखा है। हांडी उड़ती आपने भी सुनी होगी, काफ़ी इंसिडेंट में आती है कि हांडी छोड़ रखी है नाम की, वो उनके सामने हुए हैं। कहीं पे एक जगह है जहाँ पर किसी बच्ची को करंट लगा है, वहाँ नहीं जाता कोई, वहाँ पर आज भी वो बच्ची बैठी हुई दिखती है लोगों को। वो तो भाई बड़ी गजब जगह है, मैं तो गया ही नहीं, कम से कम छः सात साल हो गए मैं नहीं गया वहाँ पे।
फांसी का फंदा वो है अभी भी।
अभी भी वहाँ पे टंगा हुआ है वो, उसे किसी ने उतारा ही नहीं है।
नेक्स्ट लेवल चल रही है इंडिया में चीज़ें।
ये तो यार पुरानी चीज़ें हैं, वो पुरानी चीज़ अपनी जगह से नहीं हटेंगी तो यही होगा।